iQOO neo 7 SE जो 8th of December को लॉन्च होने वाला है, जो न्यूली लॉन्च TSMC के 4 नैनोमीटर फैब्रिकेशन प्रोसेस पे आएगा और लॉन्च होने से पहले ही फ़ोन के सारे फीचर्स और specs लीक में देखने को मिले हैं, जो वीडियो में आगे बताने वाला हूँ। और दोस्तों iQOO neo 7 SE का Unboxing और First impression video 8 of December को सबसे पहले हमारी चैनल में देखने को मिलेगा। तो ऐसे ही लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट सबसे पहले देखने के लिए और अगला गिव देखने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के ऑल कर दीजिए और हमारी टेक टीम को ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट ऑसम टेक अपडेट की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके जैसे हम नया वीडियो अपलोड करते हैं। तो सबसे पहले iQOO neo 7 SE के डिजाइन से शुरू कर लेते हैं। फोन की डिजाइन देखें तो Neo 7 जैसी ही देखने को मिल जाती है, जो थोड़े दिनों पहले ही लॉन्च हुआ है और फ्लैगशिप specs के साथ आता है। और मैंने ऑलरेडी Neo 7 का Unboxing और डिटेल भी वीडियो अपलोड कर दिया, अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में ऊपर कार्ड में मिल जाएगी, जरूर से देख ले। iQOO neo 7 SE का बैक देखे तो प्लास्टिक का मिल सकता है या तो फिर ग्लास का भी मिल सकता है, जो Neo 7 में लेदर बैक मिलता है। टॉप लेफ्ट में ट्रिपल कैमरा सेटअप मिल जाता है, जो मॉड्यूल है वो मेटल का मिल जाएगा। मॉड्यूल में देखें तो नियो का ब्रांडिंग और साथ में OIS AI camera का ब्रांडिंग मिल जाएगा। फोन की थिकनेस करीब 8.58 mm की आ सकती है और वेट करीब 193 ग्राम्स का आ सकता है, क्योंकि फोन में 5000 mAh की ड्यूल सेल बैटरी मिलने वाली है। डिजाइन के मामले में तो फोन अच्छा होने वाला है, मटेरियल में शायद थोड़ा कॉम्प्रोमाइज करना पड़े क्योंकि फोन की जो फ्रेम है और बैक है वो प्लास्टिक का आ सकता है। डिस्प्ले की बात करें तो 6.78 इंच की E5 AMOLED display मिल सकती है और ये फ्लैट स्क्रीन हो सकती है। रिजोल्यूशन फुल HD plus मिल जाएगा, रिफ्रेश रेट 120 हर्ट्ज की मिलेगी, मैक्स ब्राइटनेस लेवल 1500 नीट्स तक मिल सकती है। बाकी आई प्रोटेक्शन के लिए PWM dimming feature भी मिल सकता है और फोन में स्क्रीन टू बॉडी रेशियो 90% से ऊपर मिलेगा। As per leak lower bezel 2.65 mm तक पतली है और जो साइड बेजल्स है वो 1.6 mm तक पतली मिल सकती है। दोस्तों कल Xiaomi 13 series launch होने वाली है और मैं कल ही Xiaomi 13 Pro और मैं कल ही Xiaomi 13 Pro का Unboxing और First impression video अपलोड करने वाला हूँ। और 8 ऑफ दिसंबर को iQOO 11 series भी साथ में लॉन्च होने वाली है और 8 ऑफ दिसंबर को मैं iQOO 11 Pro का भी Unboxing और First impression video अपलोड करने वाला हूँ। तो सबसे पहले Unboxing और First impression video देखने के लिए सब्सक्राइब करके हमारी टेक टीम को ज्वाइन कर लीजिए। अब मेन बात करते हैं iQOO neo 7 SE के परफॉर्मेंस की। फोन में newly launch MediaTek Dimensity 8200 processor मिल सकता है, जो TSMC के 4 नैनोमीटर फैब्रिकेशन प्रोसेस पे बना है। मैक्स क्लॉक स्पीड 3.1 गीगाहर्ट्ज की मिल सकती है। तो है ना ये फ्लैगशिप प्रोसेसर। साथ में फोन में रैम LPDDR5 मिल जाती है और स्टोरेज UFS 3.1 मिल सकता है। तो फोन में परफॉर्मेंस तो डासू ही मिलने वाला है, गेमिंग एक्सपीरियंस भी सुपर मिलेगा। वैसे फोन में 4 स्टोरेज ऑप्शन मिलने वाला है, eight one twenty eight, eight two fifty six, twelve two fifty six and twelve five hundred and twelve. और चारों की प्राइस लीक में देखने को मिली है, जो मैं वीडियो में आगे बताने वाला हूँ। लेकिन शायद फोन में SD card slot नहीं मिलेगा। iQOO neo 7 SE में कैमरा की बात करें तो rear facing triple camera setup मिलने वाला है, जहां पे प्राइमरी 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिलेगा, सेकेंडरी 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा मिलेगा और थर्ड 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा मिलेगा। तो यहाँ पे अल्ट्रा वाइड सेंसर देना चाहिए था, क्योंकि specs के हिसाब से फोन की जो प्राइस है वो या तो थर्टी थाउजेंड के ऊपर ही आएगी। स्पेक्स के हिसाब से एटलीस्ट अल्ट्रा वाइड कैमरा देना चाहिए था। और फ्रंट में कैमरा की बात करें तो 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलेगा। और दोस्तों लेटेस्ट फोन्स के लीक्स, लॉन्च डेट और टेक न्यूज सबसे पहले देखने के लिए मेरे ट्विटर हैंडल को फॉलो करना ना भूलें। और लेटेस्ट फोन और गैजेट्स के वन मिनट में Unboxing और रिव्यू देखने के लिए इंस्टाग्राम हैंडल को फॉलो करना ना भूलें, क्योंकि वहां पे सबसे पहले Unboxing देखने को मिलेगी। अब बात करते हैं iQOO neo 7 SE के ओएस। फोन आ सकता है ओरिजिन ओएस 3 पे जो बेस्ड होगा एंड्रॉइड 13 पे, जो बहुत सारे फीचर्स के साथ आने वाला है। iQOO neo 7 SE में बैटरी की बात करें तो 5000 एम एच के ड्यूल सेल बैटरी मिल सकती है। बैटरी को चार्ज करने के लिए 120 वोल्ट का फास्ट चार्जर मिल सकता है, जो बैटरी को तेजी से चार्ज कर देगा। और लीक में iQOO neo 7 की प्राइस भी देखने को मिली है। यहाँ पे आप प्राइस देख सकते हैं, eight G B one twenty eight G B की प्राइस इंडियन रुपीज़ में करीब twenty seven thousand two sixty से शुरू हो सकती है। और जो हाईएस्ट वेरिएंट है उसकी जो प्राइस है वो थर्टी फाइव थाउजेंड से ऊपर आ सकती है। अब ज़्यादा इंतजार नहीं करना है, दो दिन के बाद ही लॉन्च होने वाला है, जहां पे iQOO 11 सीरीज और iQOO neo 7 SE दोनों फोन्स लॉन्च हो सकते हैं। तो लॉन्च होते ही सबसे पहले Unboxing देखने के लिए सब्सक्राइब करके हमारी टेक टीम को ज्वाइन कर लीजिए। तो दोस्तों आप क्या सोचते हैं iQOO neo 7 SE के बारे में, कौन सा फीचर आपको अच्छा लगा और कौन सी प्राइस में इंडिया में आना चाहिए, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। और दोस्तों ऐसे ही लेटेस्ट न्यू अपडेट सबसे पहले देखने के लिए और अगला गिव अवे देखने के लिए सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के ऑल कर हमारी टेक टीम को ज्वाइन कर लीजिए, ताकि आपको लेटेस्ट ऑसम टेक अपडेट की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके जैसे हम नया वीडियो अपलोड करते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले लेटेस्ट टेक अपडेट के साथ, तब तक के लिए thanks for watching, have a great day, keep smiling.